हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 144 BNS में भरण पोषण प्राप्त करने का मामला बनता है, यानी कोई भी व्यक्ति भरण पोषण पाने का अगर हकदार है तो वह धारा 144 BNS के अंतर्गत मामला दर्ज करता है। इसमें खास तौर से भरण पोषण के लिए पत्नी दावा करती है, बच्चे दावा करते हैं और माता-पिता दावा करते हैं कि मेरा मेंटेनेंस पूरा करे। तो मेंटेनेंस की तो बात आ जाती है, लेकिन अब बात आएगी कि धारा 144 BNS के तहत उसकी क्या procedure है, इस procedure को कै-, कैसा होता है जिसके माध्यम से हमको भरण पोषण के तहत हमें लाभ मिल सके। हम कोई भी भरण पोषण दा-, अगर वह दावा दाखिल करे तो एक अच्छा दावा दाखिल करे जिससे कि हमें पूरा मिल जाए। दूसरी बात ये होता है इसकी प्रक्रिया क्या है, बहुत लोगों को जानकारी नहीं होती है, वह इसके चक्कर में मुकदमा करते ही नहीं है भरण पोषण का। लेकिन भरण पोषण की प्रक्रिया बहुत ही आसान है और सीधी है। आइए समझते हैं ब्लैक इस बोर्ड के माध्यम से। दोस्तों, धारा 44 BNS कहती है कि कोई भी पुरुष अगर उसकी पत्नी है तो वह उसका भरण पोषण करने का अधिकार रखता है। अपने बच्चों, माता-पिता का भरण पोषण करना उसका दायित्व है, कर्तव्य है, कानूनी अधिकार भी है। तो पहली बात करेंगे हम कि भरण पोषण के कैसे करना चाहिए। तो सीधी बात, अगर भरण पोषण करना है आपको तो एक आवेदन दाखिल करना होगा। सबसे पहले आपको आवेदन देना होगा अपने सक्षम न्यायालय के लिए। जो आपका सक्षम न्यायालय, जिस ज़िले के आप रहते हो, जहाँ पर आप अस्थायी निवास करते हो या पत्राचार निवास करते हो, वहाँ का कोर्ट में जाकर के आप आवेदन प्रस्तुत करें। न्यायालय में आवेदन आपको प्रस्तुत करना है, ठीक है। ये हो गई कोर्ट, आप और आप वहाँ पर आवेदन प्रस्तुत करें। आवेदन के बाद दोस्तों क्या होता है, आपकी पेशी होगी कोर्ट में, आपकी पेशी होती है। आवेदन कैसे लिखा जाएगा इसकी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, उसकी टेंशन आप लोग मत लीजिए। अलग से आवेदन के लिए वीडियो बनाऊंगा, उसका पूरा बाकायदे प्रोफार्मा होगा तो वो बता दूंगा। लेकिन आज इसको हम बारी बारी से समझेंगे कि इसी प्रक्रिया क्या है, कैसे मुकदमा ख़त्म होता है। तो आवेदन के बाद आपकी पेशी होगी, आपको पेशी में वहाँ पर खड़े होना पड़ेगा और जो जज साहब होंगे वो आपसे पूछेंगे कि आपका क्या है, कैसे नहीं, सारे विवरण पूछेंगे। आपको पता होना चाहिए कि आप क्यों आवेदन कर रहे हैं। देखिए, पूरा प्रैक्टिकली मैं बताने वाला हूँ, इसमें कोई डाउट नहीं है, आपको कुछ समझने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ प्रैक्टिकली बात सुनिए। पेशी के बाद आपको पैरवी करना होता है। पैरवी के लिए आपको रजिस्ट्री से आप पैरवी कर सकते हैं। पैरवी के बाद फाइल जब पैरवी हो जाती है तो उसके बाद पैरवी तामिला में चली जाती है।
अब तामिला होना बहुत ज़रूरी है, यानी आप जो रजिस्ट्री कर रहे हैं आप उसका तामिला करवाएं, या आप उसके व्हाट्सएप नंबर को, अगर आप व्हाट्सएप नंबर जानते हो तो व्हाट्सएप नंबर पे जो आवेदन आपने किया है, जो आवेदन आपने किया है उस आवेदन का फ़ोटो खींच कर भेजते हैं उसके व्हाट्सएप नंबर पे। जब आप व्हाट्सएप नंबर पे उसके फ़ोटो भेजेंगे और वहाँ पर ग्रीन सिग्नल हो जाएगा, जो इस तरह होता है, ये इस तरह ग्रीन, डबल ग्रीन सिग्नल हो जाएगा, तो समझ लीजिए कि वह तामिला एक तरह से हो गया और कोर्ट मान लेती है कि तामिला हो गया। दूसरी एक और बात है, जो आपने आवेदन तामिला के लिए रजिस्ट्री किया था, जो रजिस्ट्री किया था उसका एक आपको मिलता है पर्ची, उसमें नंबर होता है, उसको आप ट्रैक करके, पोस्ट ट्रैक करके आप उसका स्टेटस निकाल सकते हैं कि रजिस्ट्री हमारी कहाँ तक पहुँची है, तो उसके माध्यम से भी आपको तामिला मान लिया जाता है। दूसरी बात हो गया, ये तामिला मामला यहाँ बन जाता। अब अगर तामिला हो गया, अगर मान लीजिए आप कोर्ट ने तामिला मान लिया है, तो उस तामिला को आप पेश करा करके साफ से उस पर टीटी लिखवा सकते हैं, यानी तामिला पर्याप्त लिखवा सकते हैं। तामिला पर्याप्त होने के बाद फाइल चली जाती है एक्स पार्टी में, एक्स पार्टी में, एक्स पार्टी एविडेंस में। अब यहाँ पर एक्स पार्टी एविडेंस होगा, उसके दौरान यहाँ पर दो ऑप्शन बनते हैं तामिला पे, एक तो एक्स पार्टी होगा, दूसरा वो पार्टी हाजिर हो सकती है, जो ये जो विपक्षी होता है, जैसे आपका पति है तो उसको हाजिर होना पड़ता है। हाजिर तो किसी भी दौरान हो सकता है, आवेदन के बाद तुरंत हाजिर हो सकता है, बाद में भी हाजिर हो सकता है और तामिला के बाद भी हाजिर। जब तामिला हो जाता है तो अक्सर पार्टियां हाजिर हो जाती हैं, और जब हाजिर हो जाएंगी, जब मान लीजिए यह हाजिर हो गया आपका पति, तो यह आपसे कॉपी मांगेगा, पूरा कानूनी procedure है, ये आपसे कॉपी मांगता है और आप उसको कॉपी देंगे। उसके बाद क्या होता है, आपकी एक दरखास्त लगी होती है मुकदमा दाखिल करते वक्त अंतरिम भरण पोषण का, ठीक है, अंतरिम अंतरिम भरण पोषण का, अंतरिम भरण पोषण का एक दरखास्त लगी होती है। इसके हाजिर होने के बाद इसकी सुनवाई होती है अंतरिम की। अंतरिम मतलब यह होता है कि मुकदमा के दौरान जो भी पत्नी के आने जाने का खर्च होता है, गाड़ी भाड़ा किराया पेशी का, उसको क्या है पति को देना पड़ता है। तो कोर्ट लगा देती है उसकी स्थिति के अनुसार कितना उसका खर्च बैठेगा, या कोर्ट के ऊपर अलाउ कर देती है, ज़्यादातर अलाउ हो जाता है। बात समझ आई? अब यहाँ पर आप हाजिर हो गए हैं और हाजिर होने के बाद आप डब्ल्यू एस लगाएंगे, यानी जवाबदेही आपको लगानी पड़ती है मुकदमे की। और जब जब जवाबदेही लग गई तो दोनों पार्टियों की तरफ से साक्ष्य होगा, साक्ष्य होगा, एविडेंस होगा, ठीक, एविडेंस होगा। तो यहाँ रोक देता हूँ मैं। जब यहाँ पर एक्सपार्टी हो जाता है कोई मामला, तो मामला जब एक्सपार्टी होगा तो अभी चला गया साक्ष्य में। बात समझ में आई? यानी कि अगर पार्टी हाजिर होती है तब भी जो क्या है जवाबदेही लगती है, और जवाबदेही के बाद साक्ष्य में जाता है। यहाँ पर एक्सपार्टी के बाद सीधे साक्ष्य में जाता है। बात समझ आ गई? दो ऑप्शन है। जब साक्ष्य में आ गई तो जो वादनी है उसका बयान होगा, वादनी का बयान होगा, और वादनी चाहे तो किसी और की भी बयान करवा सकती है, चाहे अपने पिता का, पति, किसी का भी बयान करवा सकती है, अपनी माँ का बयान करवा सकती है अपने सपोर्टिंग साक्ष्य के लिए। जब इसका बयान हो गया तो जो विपक्षी है उसका भी बयान होगा, वो बयान करेगा, वो अभी अपने सफाई साक्ष्य में बोलेगा, किसी और के साक्ष्य करवा सकता है। आप दो साक्ष्य, तीन साक्ष्य, जितना भी साक्ष्य देना चाहे, दोनों पार्टियां कितनों साक्ष्य दे सकते हैं, कोई इसमें लिमिट नहीं है। लेकिन रिलेवेंट साक्ष्य होने चाहिए, ना कि अनरिलेवेंट होने चाहिए। जब साक्ष्य हो गया और साक्ष्य होने के बाद मामला जाता है फाइनल स्टेज पर, बहस पर। अब फाइल आ गई बहस में, और बहस में आपको पूरी तैयारी के साथ आना होगा कि हमें क्या-क्या बोलना है, क्या-क्या हमें रूलिंग लगानी है, सब कुछ रूलिंग वगैरह लेकर के तैयार आना होगा। जो भी आप सबूत दाखिल करना चाहते हैं बहस के दौरान ही दाखिल कर दें। जो भी जजमेंट दिखाना चाहते हैं आप लोग ज़रूर दे दें यहाँ पर। और जब फाइल बहस में जाती है तो यहाँ पर दोनों पार्टियों की बहस कोर्ट सुनती है, उसके बाद फाइल को जजमेंट में लगा देती है। लास्ट स्टेप इसका जजमेंट है, जजमेंट की डेट रखी जाती है, उस पर जजमेंट का फैसला आ जाता है। अब फैसला आ गया, फैसला अगर वादनी के पक्ष में आया है तो विपक्षी जो है वह अपील कर सकता है हाई कोर्ट में, या जो प्रतिवादी है, मान लीजिए विपक्षी के पक्ष में आ गया तो वादनी अपील कर सकती है। तो सबके लिए खुले हैं रास्ते। और एक बात और, अगर यहाँ पर वादनी मान लीजिए उसको अलाउ कर दिया, भरण पोषण का जो वाद था वह अलाउ हो गया, अब अलाउ होने के बाद पति तो भाग जाएगा। अब मान लीजिए पैसे नहीं दे रहा तो क्या करे, इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। इस प्रोसीजर को आप समझ गए। अगर मान लीजिए कोर्ट ने पैसे अलाउ कर दिए कि इसको भरण पोषण की राशि में मान लीजिए दस हज़ार रुपये प्रति माह देना है, दस हज़ार रुपये प्रति माह देना है, लेकिन वह पति नहीं दे रहा है तो क्या करें, इसके लिए मैं अलग से वीडियो अपलोड करूंगा आपको। उसका भी एक सौ सैंतालीस सेक्शन आता है, एक सौ सैंतालीस BNSS के तहत आता है। इसको मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपना जो है पैसे रिकवर कराएं। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपको अगर समझ में आया हो तो कमेंट करें, नहीं समझ में आएगा तब भी कमेंट करके पूछें कहाँ पर आपको समझ में नहीं आ रहा, कहाँ पर क्लियरेंस नहीं है। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। मिले किसी अन्य वीडियो में, तक के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। जय हिंद।